श्री गणेशाय नमः। मेरा नाम आचार्य ध्यानी। आज हम बात करेंगे समस्त राशियों के लिए, यानी कि बारह राशियों के राशिफल। तो 10 नवंबर से 16 नवंबर 2023 तक सूर्य ग्रह तुला राशि में बैठे हैं। सात दिन का राशिफल सभी राशियों के लिए अशुभ संकेत, चाहे मेष राशि हो, चाहे वृषभ राशि हो, चाहे मकर राशि हो, चाहे मीन राशि हो, एक राशि से लेके बारह राशि तक समस्त राशियों के लिए परेशानी। तो यहाँ वीडियो पूरी देखे, आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर करना। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर आप यहाँ उपाय करते हो तो हर राशि को बेनिफिट मिलेगा, हर राशि जितने भी लोग हैं उनको लाभ मिलेगा। क्योंकि सूर्य क्या है, प्रकाश है, सूर्य क्या है, उन्नति है, सूर्य क्या है, प्रत्यक्ष देवता है। और सूर्य क्या है, तुला राशि में इस समय बैठे हैं सोलह तारीख तक, ठीक है, तुला राशि में बैठे हैं, जिस कारण मनुष्यों को परेशानी आएगी। चाहे सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो उनको परेशानी आएगी, चाहे आप कोई सा कागज़ बना रहे हो, आपको इमरजेंसी है, कोई कागज़ बना रहे हो आप सरकारी डिपार्टमेंट से, तो आपको रुकावटें आएगी, क्योंकि सूर्य क्या है, तुला राशि में बैठे हैं। तो यहाँ उपाय करने से आपके घर में सुख आएगा, धन आएगा, सब कुछ आएगा, आपकी मनोकामना भी पूरी होगी। तो जानते हैं कैसे उपाय है, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता दिया, सूर्य क्या प्रत्यक्ष देवता, सूर्य क्या प्रकाश, सूर्य क्या उन्नति है। तो जैसे कि आप थोड़ा सा उदाहरण, यहाँ वीडियो थोड़ा सा लंबी होगी परंतु आपको बेनिफिट देगी। जैसे कि आपने आपने कमरे में लाइट बाल रखी है, ठीक है, लाइट बाल रखी है, प्रकाश कर रखा है, तो आप पढ़ोगे लिखोगे, तो आप जैसे लिखोगे तो तुरंत आप अच्छे लाइन, जैसे लाइन है, ठीक है, लाइन से लिख पाओगे। अंधकार कर रखा लाइट बंद करके तो आप एक लाइन, एक शब्द यहाँ रखोगे, दूसरा शब्द, दूसरे शब्द आप क्या पता यहाँ लिख दोगे, क्या पता यहाँ लिख दोगे, तो आपको सही से दिखेगा नहीं है, ठीक है, सही से दिखेगा नहीं। चाहे आप भोजन करो, चाहे कुछ भी देख रहे हो, तो उसमें रुकावटें आएगी, तुम्हें देखना पड़ेगा सामान कहाँ पे रखा है, ढूंढना पड़ेगा सामान को, ठीक है। प्रकाश लाइट वालों के तुरंत आपको दिख जाएगा, वो मेज में रखा है, वहाँ अलमारी में रखा है सामान आपने, ठीक है। तो वही बोलने का मतलब यह है कि सूर्य क्या प्रकाश है, तो इस समय सूर्य क्या है, तुला राशि में बैठे, जिस कारण परेशानी आपको ढूंढने पड़ेगा कि कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, इसका हमारा कार्य संपन्न होगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा कि हर मनुष्य के जीवन में परेशानी आएगी, रुकावटें आएगी। अब विशेष रूप से किन लोगों को आएगी, जिन उन लोगों को आएगी जिनका पहले से ही जन्म पत्रिका में सूर्य ग्रह नीच राशि में बैठे हैं, जिनका सूर्य ग्रह पहले से कमजोर है, उनको बहुत ज़्यादा परेशानी आएगी।
उन लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी आएगी। सूर्य क्या है, जन्म पत्रिका में ऐसे सात लिखा रहता है और सूर्य ऐसे लिखा होगा, ऐसे आपकी जन्म पत्रिका में आप चेक कर सकते हो, शू लिखा होगा इस तरीके से। तो सूर्य नीच राशि के बेटे हैं, तो हमेशा आपके जीवन में अंधकार करेंगे, हमेशा आपको उन्नति से रुकावट करेगी। जैसे आपको उन्नति में जहाँ मिलेगी वहाँ पे रुकावट कर देंगे। सूर्य क्या है, अंधकार कर देंगे आपके जीवन में, क्योंकि सूर्य क्या है, प्रकाश है, पर वहाँ सूर्य वहाँ पे नीच राशि में बैठ गए, ठीक है, तो आपको उसका उल्टा कर देंगे अंधकार। तो आप आत्मविश्वास आप ना भूल जाओगे, आपको कितना भी आएगा दस आदमी के सामने आप आत्मविश्वास भूल जाओगे, आत्मविश्वास, ठीक है। तो आपने क्या करना है समस्त राशियों के लिए, समस्त लोगों के लिए, ठीक है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने करना उपाय करना है, माता पिताजी की सेवा करनी है, उनका आशीर्वाद प्राप्त करना है। माता पिताजी कुछ ना कुछ आप माता पिताजी को कुछ ना कुछ भेंट करें, जैसे माता की जो आप साड़ी दे सकते हो लाल रंग की, ठीक है, लाल रंग हो जैसे, तो उससे लाल कैसे सूर्य ग्रह मजबूत होते हैं। पिताजी को आप कमीज पहनते हैं या आपके पिताजी कुर्ता सुराल पहनते हैं तो आप लाल कुर्ता दे सकते हो, इससे क्या होगा, आपके सूर्य ग्रह मजबूत होंगे। और सूर्य ग्रह सूर्य ग्रह सूर्य ग्रह को मजबूत करने के लिए पिताजी की सेवा करनी चाहिए और माता जी की सेवा करने से चंद्रमा ग्रह मजबूत होते हैं। आज जन्म पत्रिका में आओ सॉरी आजकल जो प्रकृति चल रहा है तो सूर्य चंद्रमा कहाँ बैठे हैं, राहु के साथ बैठे हैं, जिस कारण बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है, ग्रहण लग रखा है, ठीक है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि हर मनुष्य के लिए इस समय परेशानी आ रही है, क्योंकि जो प्रत्यक्ष देवता चंद्रमा और सूर्य दोनों ही कमजोर हो रखे हैं, दोनों ही प्रत्यक्ष देवता, दोनों ही प्रकृति की आंख है, तो इस कारण दोनों ही कमजोर, जिस कारण सब मनुष्य को परेशानी आएगी, चिंताएं आएगी, रुकावटें आएगी, ठीक है। दूसरा उपाय मैंने यहाँ पे लिखा है, माँ गायत्री का जाप करें। माँ गायत्री जाप करने से सूर्य ग्रह मजबूत होते हैं, हर हर मनोकामना पूरी होती है गायत्री गायत्री का जाप करने से, ठीक है। वही बात करते तीस रुपए सूर्य नारायण को जल चढ़ाए, सूर्य ग्रह मजबूत होंगे, प्रकाश मिलेगा आपको जीवन में, ठीक है। चौथा है कि सूर्य ग्रह का जाप कराए, आप स्वयं भी जाप करें, सात हजार होते हैं सूर्य ग्रह का जाप, ठीक है। और ब्राह्मण द्वारा भी कराओगे तो अति उत्तम रहेगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा। वही बात करेंगे सूर्य ग्रह का दान करें, यहाँ तो आप पिताजी को दान कर सकते हो, पिताजी को जो भी आप भेंट ला रहे हो माता पिताजी को दान करें। उसके बाद आप ब्राह्मण देवता को भी दान करा दान कर सकते हो, गरीब लोगों को भी दान कर सकते हो, ठीक है। विशेष रूप से पिताजी हो गए, ब्राह्मण देवता हो गए, और गरीब लोगों को भी दान करें। यहाँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना।